Assalamualaikum दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Design Of Steel Structures के अंदर Lap Joint का numerical, मतलब efficiency Of Lap Joint का हम numerical करेंगे। तो हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, find the strength of joint and efficiency of the lap joint given below, use M twenty bolts of grade four point six, F E four one ten, E two five zero, ये स्टील की ग्रेड है, है ना। तो हमारे पास क्वेश्चन है कि हमको Lap Joint गिवन है और उसकी हमको एफिशिएंसी निकालनी है, है ना। तो Lap Joint मैंने बताया आपको कि Lap Joint क्या होता है, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि Lap Joint मतलब एक प्लेट और दूसरी प्लेट ऐसे ऊपर नीचे कनेक्टेड हों, बोल्ट्स लगे हों। मतलब अगर आप ऊपर से देखेंगे कुछ इस तरह दिखेगा आपको, है ना, और साइड से देखेंगे तो कुछ ऐसे ओवरलैप, एक के ऊपर एक। अगर वो फेस से कनेक्ट हो तो बट जॉइंट हो जाएगा, ये वाला एक के ऊपर एक Lap Joint. तो हमको क्या करना है, इसकी एफिशिएंसी निकालनी है। अब हमको गिवन क्या क्या है वो लिख देते हैं हम। सबसे पहले डायमीटर दे रखा है हमको ट्वेंटी एम एम, कैसे ये लिखा ना एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी मतलब ये ट्वेंटी मतलब diameter of bolt, diameter of bolt twenty M M. तो ग्रॉस डायमीटर मतलब डायमीटर ऑफ रिवेट क्या होगा, जो होल का डायमीटर क्या होगा, आप सिंपली सिंपली इसमें टू ऐड कर दो, ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू। और एफ ई फोर वन टेन है, और आपको ये ध्यान होना चाहिए कि ये फोर वन टेन जो है वो हमारा एफ यू होता है, और ई टू फाइव जीरो ये जो है यील्ड स्ट्रेंथ ये, ये होती है एफ वाई होती है हमारी, मतलब जो ब्रैकेट में है वो एफ वाई है और जो बाहर है वो एफ यू है। मतलब ध्यान क्या रखना है, अगर आपको तो भी कंफ्यूजन हो तो एफ यू बड़ा होता है, एफ वाई छोटा होता है, बस इतना ही ध्यान रखना है, एफ यू बड़ा एफ वाई छोटा। तो ये four one ten F U हो जाएगा, ये two five zero F Y हो जाएगा। अब आप देखो F U four one ten mega pascal है, है ना, F I two fifty mega pascal. अब आपको ग्रेड दर की बोल्ट्स की फोर पॉइंट सिक्स, तो अगर आपको ग्रेड, अ, बोल्ट्स की ग्रेड दर की तो आपको दो वैल्यूज इसमें ज़रूरत पड़ती हैं। क्या क्या ज़रूरत पड़ती है, एफ वाई बी और एफ यू बी, है ना, दो वैल्यूज़ की ज़रूरत पड़ती है। अब एफ आई बी और एफ यू बी कैसे निकालोगे, देखो एफ वाई बी तो सिंपल है, एफ वाई बी में क्या करना है, फोर और सिक्स को मल्टीप्लाई कर दो आप, ट्रिक बता रहा हूँ मैं, फोर और सिक्स को मल्टीप्लाई करा मतलब ट्वेंटी फोर और आगे एक जीरो लगा दो तो two forty mega pascal. F Y B के लिए दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, एक जीरो लगा दो। और एफ यू बी के लिए क्या करना है, फोर पॉइंट सिक्स है, पॉइंट सिक्स है तो आगे दो जीरो लगा दो, फोर के आगे जस्ट पॉइंट सिक्स को हटाओ और दो जीरो लगा दो, मतलब फोर के आगे दो जीरो, फोर हंड्रेड। और अगर यहाँ पे फोर पॉइंट एट होता तो फोर पॉइंट एट की जगह हम करते हैं फोर ट्वेंटी कर देते हैं, फोर हंड्रेड में ट्वेंटी और ऐड कर देते हैं, मतलब पॉइंट सिक्स है तो मतलब डबल जीरो और पॉइंट एट होता तो ट्वेंटी जोड़ देते, है ना। तो ये एफ आई बी तो मल्टीप्लाई कर दिया और ये फोर क्या है दो जीरो लगा दिया, है ना। और हमको थिकनेस ऑफ प्लेट दे रखी ट्वेंटी एम एम, है ना, थिकनेस ऑफ प्लेट गिवन है हमको ट्वेंटी एम एम क्वेश्चन में गिवन है, thickness of twenty M M, है ना, और ट्वेंटी एम एम लिख दिया हमने। और बी विड्थ दे रखी प्लेट की one eighty M M, width है ना प्लेट की वन एटी एम एम, ठीक है। तो हम कैलकुलेट करते हैं इसकी एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी में सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ता है, Design Strength Of Plate। सबसे पहले हम निकालेंगे, देखो प्लेट्स और बोल्ट्स हैं, सबसे पहले हम निकालेंगे प्लेट्स के लिए, तो Design Strength Of Plate निकालेंगे हम।
Due to rupture of critical section. Design strength of plate due to rupture of critical section, page number 32 clause 6.3.1 and और पेज 33 पे गिवन है आपको I S code में आपके। I S code में आ जाता है आप, तो I S code में आपको ये डिज़ाइन ड्यू टू यील्डिंग और एट ये रहा गिवन है ना, design strength due to rupture of critical section, ये वाली Design Strength Of Plate है हमारी, प्लेट्स के लिए गिवन भी है ना। तो Tdn क्या हुआ point nine A N F U by gamma M L, जहाँ पे ए एन क्या है net area, net effective area, और नेट इफेक्टिव एरिया का फॉर्मूला गिवन है हमको, A N is equal to B minus N E N plus summation P S square P S I square upon four G I into T. तो हम वैसे ही कर लेते हैं, तो हम देख लेते हैं हमारा गिवन है कि Tdn का फॉर्मूला हमने वहाँ से लिख दिया point nine A N F U upon gamma M L. F U मालूम है हमको, गामा एम एल हमको पार्शियल सेफ्टी फैक्टर है और कुछ नहीं है। जो अगर आपको ये भी नहीं मालूम तो पार्शियल सेफ्टी फैक्टर हमारे पेज नंबर थर्टी पे गिवन होता है। देखो पेज नंबर थर्टी पे गामा एम एल की वैल्यू, गामा एम डब्ल्यू सब की वैल्यू, तो गामा एम एल की वैल्यू क्या है वन पॉइंट टू फाइव, वैसे गिवन है, इसको ज़्यादा सोचना नहीं है। अब हम देखते हैं ए एन, अब एफ यू की वैल्यू भी हमको मालूम है फोर हंड्रेड टेन है ना, और अब हम निकालना है ए एन, तो ए एन क्या होगा B minus N D naught है ना, प्लस समेशन, ये वाला टर्म जीरो हो जाएगी इसके अंदर। ये टर्म जीरो क्यों हो जाएगी क्योंकि हम, हम, हम हमारा जो आ, मतलब स्टैगर्ड नहीं है ना, हमारा प्लेन, जैसे देखो ये बोल्टिंग हमारी कैसे की हुई है, जैसे सिंपल बोल्टिंग की हुई ना, इसमें स्टैगर्ड नहीं है। स्टैगर्ड मतलब स्टैगर्ड कैसे, जैसे एक बोल्ट दो बोल्ट ऐसे लग रहे हैं और बीच में ऐसे आ जाते हैं, फिर वापस ऊपर नीचे हो जाते हैं, मतलब इस तरह से स्टैगर्ड है ना। तो स्टैगर्ड नहीं है, तो स्टैगर्ड नहीं है तो क्या होगा, ये टर्म जीरो हो जाएगी। तो ये टर्म आप ऐसे जीरो कर दो तो इसका सिर्फ ये लेना B minus N D naught multiply by T, T मालूम है हमको, बी मालूम है, एन और डी मालूम है। अब आप देखो ए एन क्या आएगा, B minus N D naught into T है ना, ये फॉर्मूला बना हमारा। ए एन क्या आएगा वन एटी, बी मालूम हमको वन एटी, और एन थ्री क्यों, क्योंकि हमको थ्री बोल्ट्स की एक मतलब आपको ये देखो बोल्ट्स तो आपके पास टोटल सिक्स है, ऊपर से देखो ना आप सिक्स बोल्ट्स है, लेकिन आपको क्रिटिकल सेक्शन लेना है। क्रिटिकल सेक्शन मतलब ऐसा सेक्शन लेना है जिसमें मिनिमम नंबर ऑफ बोल्ट्स आए आपके, है ना, फोर्स के परपेंडिकुलर। तो ये सेक्शन लिया मैंने, मान लो ये भी ले लो तो वो चलेगा, और तीन ही आएंगे, इसमें भी ये ले लिया मान लो, तो इसमें कितने बोल्ट्स आ रहे हैं तीन। क्रिटिकल सेक्शन क्या है, ये हुआ ना, ये तो सबसे पहले टूटेगा है ना, तो ये एक दो तीन हो गए, तो तीन बोल्ट्स हुए। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको बस, ये जो एन है वहाँ क्रिटिकल सेक्शन वाला है ना, इसे कोई इसमें given design strength of plate due to rupture of critical section, तो वही एन थ्री हो critical section multiply by twenty two D O diameter of hole मालूम है, और multiply by twenty thickness of plate, thickness of plate हमको गिवन है वैसे ही क्वेश्चन में ट्वेंटी, तो हम करेंगे एन बराबर two two eight zero M M square हमारा आंसर आया। फिर Tdn की वैल्यू हम इसमें डाल देंगे point nine two two eight zero A N F F U four hundred ten upon one point five gamma M L, तो six seventy three point zero five ten into ten power three newton. तो Tdn हमारा क्या है six seventy three point zero five, इसको फर्स्ट इक्वेशन लिख दो है ना। अब हम करेंगे प्लेट्स की डिज़ाइन, हमारी प्लेट्स की स्ट्रेंथ आ गई, अब बोल्ट्स की स्ट्रेंथ निकालेंगे हम। पहली बोल्ट की स्ट्रेंथ निकलती है शीयर के अंदर, तो शीयर का अगर शीयर का पेज नंबर गिवन है, मैंने पेज नंबर भी लिख रखा है पेज नंबर सेवेंटी फाइव, तो आप कोड का अपने I S code का पेज नंबर सेवेंटी फाइव खोलो, पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे ये गिवन है आपको वैल्यूज़। देखो Shear capacity of bolt given V D S B V N S B upon gamma M B. V N S B हमारी जो है डिज़ाइन वैल्यू कितनी है, एफ ये V N S B F U B upon root three N N N B plus N S S B. फिर इसको बाद में V D S B design निकालने के लिए पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड किया और कुछ नहीं किया। तो हम देख लेते हैं तो हमारा क्या है शीयर में V D S B V N S B upon gamma M B. Gamma M B तो वही पार्शियल सेफ्टी फैक्टर मैंने बताया पेज नंबर थर्टी पे गिवन है वन पॉइंट टू फाइव। अब आप देख लो तो वी एन एस बी की वैल्यू क्या थी, F U B upon root three N N N B plus N S S B. ये हमारी डिज़ाइन वैल्यू जो वैल्यू शेयर में वो ही है बोल्ट्स की। तो एफ यू बी तो हमको मालूम है फोर हंड्रेड निकाला था हमने, रूट थ्री वही रहेगा। अब एन एन क्या है, एन एन है, एन एन, एन एन और एन एस क्या है, एन एस और एन एन होते हैं मतलब देखो Lap Joint अगर है तो आपको कुछ भी नहीं ध्यान रखना कि एन एन वन होता है आपका और एन एस जीरो होता है, बस इतना ही ध्यान रखो, एन एन वन और एन एस जीरो। और अगर आपका बट जॉइंट है तो एन एस वन और एन एन बी वन, मतलब दोनों वन, और अगर Lap Joint है तो N N one N S zero, है ना। तो अब अगर आप वैल्यू डालेंगे एन एन वन और मल्टीप्लाई आप, अब ए एन बी क्या है, एरिया ऑफ बोल्ट, वो भी थ्रेडेड पार्ट का। थ्रेडेड पार्ट मतलब जैसे आपका ये बोल्ट है और ये, ये तो आपका शैंक पार्ट हो गया, और फिर आगे आ, आपके आएगा ना थ्रेडेड पार्ट, ऐसे थ्रेडेड पार्ट आएगा, तो उसका एरिया क्या होगा, उसका एरिया ये होगा point seven eight pi by four D square. Point seven eight क्यों किया, क्योंकि पॉइंट सेवन एट क्यों किया, क्योंकि देखो एरिया इसमें कम होता है ना, हमारा थ्रेडेड पोर्शन में एरिया कम होता है, तो एन ए एन भी क्या है थ्रेडेड पोर्शन का एरिया है, तो वो थोड़ा कम होता है। और एन एन का अगर मैं बताऊँ तो number of shear planes with threads, N N मतलब number of shear plane with threads और N S number of shear planes without threads. तो हमेशा आप ध्यान रखो कि एन एस जीरो होता है, एन एन वन होता है in case of lap joint, जब एक के ऊपर एक हम करते हैं तो N V N S B क्या आ जाएगा हमारा four hundred upon root three one, ये वन आ जाएगी वैल्यू। पॉइंट सेवन एट क्यों, क्योंकि ये थ्रेडेड पोर्शन का एरिया और ये वाला शैंक का एरिया, लेकिन ये तो वैसे ही जीरो हो जाएगा क्योंकि एन एस जीरो है, इसमें pi by four D square ही आएगा, पर इसमें पॉइंट सेवन एट आएगा हमारा, point seven eight pi by four D square, ठीक है। और डी तो हमको मालूम ही है ट्वेंटी, हमारा diameter of bolt plus zero, ये तो जीरो होता है। फिर ये कहता है V N S B fifty six point five nine zero, लेकिन आपको एक ध्यान रखना है कि ये एक बोल्ट की स्ट्रेंथ आई है, आपको टोटल आपके पास कितने बोल्ट्स गिवन है, देखो बोल्ट्स आपके पास गिवन है टोटल सिक्स है, one two three four five six, तो एक बोल्ट की आई है तो आपको सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा उसके लिए। तो total V N S B निकालने के लिए क्या करेंगे, जो value I V N S B उसको मल्टीप्लाई करो तो सिक्स से, सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो क्या है V N S B three thirty nine point five four. अब आपने वी एन एस बी निकाल लिया, अब आपको देखना है कि हमारा डिज़ाइन कब निकलेगा जब वी एन एस बी को मैं पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड करूँगा। तो मैं वी एन एस बी को पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड करता हूँ, तो हम देख लेते हैं, हम वी एन एस बी को पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड कर देते हैं। तो हमने किया वी एन एस बी को गामा एम बी से डिवाइड किया, three thirty nine point five four, six multiply करके जो हमने वैल्यू निकालती है अपन वन पॉइंट टू फाइव, तो two seventy one point six two. तो वी डी एस बी को इसको लिख लो, design strength of bolt in shear में आया ये, जिसको सेकंड इक्वेशन कर दो two seventy one point two six two kilo newton. अब आपको निकालनी है बियरिंग के अंदर, बियरिंग का भी वही आपको पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे फॉर्मूला मिल जाएगा। देखो ये रहा बियरिंग के अंदर फॉर्मूला, ये रहा गिवन है, bearing capacity of bolt V D P B V N P B upon gamma M B, ये तो वही डिवाइड किया गया पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से, लेकिन एक्चुअल वैल्यू वाली है।
V N P B कितनी है? Two point five K V D T F U, जहाँ पे के बी की वैल्यू भी गिवन है, smaller of E upon three D naught, P upon three D minus point five, F U B upon F U और वन। इनमें से जो स्मॉल है वो के बी की वैल्यू है और इसकी वैल्यू एन पी बी की वैल्यू। तो हम करते हैं, हम देखते हैं बेयरिंग में formula V D B B V N P B upon gamma M B, page number seventy five पे गिवन है। और वी एन पी बी क्या है वहाँ पे, ये तो डिवाइड किया है बस। वी एन पी बी क्या है? Two point five K B D T F U. K B की वैल्यू नहीं मालूम हमको, बस डी मालूम है हमको ट्वेंटी है, टी मालूम है ट्वेंटी है, है ना, और एफ यू मालूम है हमको फोर हंड्रेड टेन है हमारा, सब मालूम है हमको, सब गिवन है। अब हम देखते हैं ये इन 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 सब की वैल्यू देखनी पड़ेगी हमको। तो अब हम देखते हैं कि के बी की वैल्यू कैसे निकाली, three E upon three D naught, P upon three D naught minus point two five, F U B upon F U और वन, इनमें से लीस्ट। तो हमारी ई और पी और ये ये क्या है, ये हमारी एच डिस्टेंस पी डिस्टेंस है, जो हमको क्वेश्चन में गिवन है। देखो हम क्वेश्चन देखे हैं तो यहाँ पे हमको साइड में गिवन है, देखो ये बोल्ट्स है। अब मैं बताऊँ एज डिस्टेंस क्या होती है। एज डिस्टेंस क्या होती है, फोर्स हमारा कहाँ लग रहा है, इस तरफ लग रहा है, फोर्स के परपेंडिकुलर एजेस पे जो डिस्टेंस मेजर होती है वो बोल्ट से पर, मतलब एडजेसेंट बोल्ट, फिर फर्स्ट बोल्ट है ना और एज के बीच में जो डिस्टेंस है वो हमारी एज डिस्टेंस हुई है ना, मतलब ये फोर्स लग रहा है इसके परपेंडिकुलर जो एज के पास में बोल्ट है उसकी एज डिस्टेंस, मतलब ये दो एज डिस्टेंस हो गई। गेज डिस्टेंस क्या होती है, फोर्स के परपेंडिकुलर बोल्ट और बोल्ट की दूरी, मतलब बोल्ट होल के बोल्ट होल के बीच की डिस्टेंस क्या होती है, गेज होती है। मतलब फोर्स यहाँ लग रहा है तो परपेंडिकुलर में गेज हो गई। परपेंडिकुलर में दो होती है, देखो एक गेज होती है और एक एज होती है, और इन इन पैरेलल दो होती है हमारे पास, एक होती है पिच, पैरेलल में जो हम डिस्टेंस मेजर करते हैं बोल्ट होल से बोल्ट होल वो हमारी पिच होती है, और इन केस परपेंडिकुलर हो जाता है वो गेज बन जाती है। अगर पैरेलल हो तो पिच हो गई, मतलब बोल्ट होल से बोल्ट होल पिच हो गई। और ये वाली कितनी हुई हमारी एंड डिस्टेंस, ये हम सेम लेते हैं एस एच डिस्टेंस, ये हो गई एंड डिस्टेंस, मतलब प्लेट के एंड से लेके बोल्ट फर्स्ट बोल्ट तक, तो वो एंड हो गई इन इन पैरेलल टू फोर्स, तो ये हो गई एच पिच। तो वही सबको हम गिवन है, सिक्सटी है, ये सिक्सटी गेज है और एच थर्टी है, हम सब गिवन है। तो पिच कितनी हमारे पास sixty, gauge sixty, E H thirty, तो वही वैल्यूज डाल देंगे हम, thirty upon three into twenty two. D O क्या है ट्वेंटी टू हमको मालूम है, diameter of gross diameter, P upon three D naught sixty upon three into twenty two minus point two five. F U B में हमने निकाला था four hundred upon four hundred ten और F U four hundred ten और वन, तो इन सब में से लीस्ट क्या आएगी देखो point five, point point four five, point six five, point nine seven, point one, तो लीस्ट आ रही है हमारी पॉइंट फोर फाइव, तो ये हमारी के बी की वैल्यू आई point four five smaller value. और अब हम वी एन पी बी में वैल्यू डाल देंगे two point five K B D T F U वाले में फॉर्मूले में वैल्यू डालेंगे two point five K B two point four five, twenty तो डी हो गया, ट्वेंटी थिकनेस हो गई है ना, के बी डी टी डी हो गया ये, टी हो गया ये, और एफ यू ये हो गया फोर हंड्रेड टेन, तो one eighty four point five zero. अब आपको वही चीज़, अब आपको देखना है वही चीज़ इसमें ध्यान रखना है कि आप ये एक बोल्ट के लिए निकाल रहे हो तो आप एक बोल्ट के लिए निकाल रहे हो तो आपको छः बोल्ट के लिए निकालना पड़ेगा ना, लेकिन आप चाहो तो पहले इसको पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड कर दो, पहले डिवाइड कर दो तो पहले कर देते, चलो हमने यहाँ पे पहले किया one eighty four point five zero को, अब पार्शियल सेफ्टी फैक्टर्स डिवाइड करना पड़ेगा ना सेफ्टी के लिए, तो V D P B design क्या आएगी, V N P B upon gamma M B, मतलब ये जो वैल्यू निकाली उसको वन गामा एम बी से डिवाइड करना, उसमें भी हमने किया था one eighty four point five zero upon one point two five, तो वैल्यू आई one forty seven point six zero. पर ये एक बोल्ट के लिए आ रही है, उसमें भी हमने निकाला था ना एक बोल्ट की आ रही थी, उसमें भी एक बोल्ट के लिए, लेकिन हमने पहले क्या करा था, पहले मल्टीप्लाई करा था फिर डिवाइड किया था। आप कुछ भी कर सकते हो, पहले मल्टीप्लाई करो सिक्स बोल्ट्स, जितने बोल्ट्स होता है पहले मल्टीप्लाई कर दो, फिर डिवाइड करो पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से, या फिर कुछ भी करो, वो अल्टीमेटली सेम ही निकलेगा। तो one forty seven point six zero को हम एक के लिए आई, अब हमारे पास बोल्ट्स कितने हैं, टोटल सिक्स हैं, तो six into one point forty seven point six zero करेंगे तो eight eighty five point six zero आया, हमारे V D P B value आई eight eighty five point six zero kilo newton. अब हमको क्या देखना है कि अब हमारी देखो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट निकालनी है हमको। लास्ट स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या होती है हमारी, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हमने जो तीन वैल्यूज निकाली, सबसे पहले क्या निकाली हमने, Design Strength Of Plate निकाली, T D N, T D N ये है, फिर हमने शेयर में निकाली, शेयर में निकाली बोल्ट्स की शेयर में निकाली वी डी एस बी, और हमने निकाली लास्ट में वी डी पी बी। अब इनमें तीनों में लीस्ट कौन सी है, देखो ये वाली एट एटी फाइव है, ये वाली कितनी है टू सेवेंटी वन, ये वाली कितनी है हमारी और सिक्स सेवेंटी थ्री, मतलब हमारी लीस्ट कौन सी है, इन शेयर वाली लीस्ट है, मतलब वी डी एस बी हमारी लीस्ट है। तो ये लीस्ट वैल्यू हमारी क्या हो गई, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हो गई least value of T D N, V D S B और वी डी पी बी, तो two seventy one point six two हमारी लीस्ट हो गई। तो ये हमारी हुई स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट, मतलब स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हमने निकाला तीन में से लीस्ट। अब हमको निकालना है strength of solid plate. Strength of solid plate का भी फॉर्मूला आपको पेज नंबर थर्टी टू पे गिवन मिल जाएगा, पेज नंबर थर्टी टू वैसे ही वैसे लिखा हुआ है। पेज नंबर थर्टी टू फॉर्मूला कौन सा, टी डी जी वाला, ये वाला डिजाइन स्ट्रेंथ टू, सॉरी ये वाला तो रप्चर वाला हो गया, ये रहा design strength to yielding of cross section, ये हो गई हमारी design strength of plate. T D G बराबर A G F I upon gamma M O, A G F I upon gamma M O वैसे वैसे लिख दिया, T D G A G F I upon gamma M O. A G हमको मालूम है हमारा वो एरिया है, क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होगा, देखो ये वाली हमको मालूम है विड्थ वन एटी थी, वन एटी विड्थ थी ना इसकी, और थिकनेस कितनी थी प्लेट की ट्वेंटी एम एम। तो ये क्या है, ए जी कुछ भी नहीं है, वन एटी इंटू ट्वेंटी, मतलब जो आपका विड्थ है मल्टीप्लाई बाई टी, वो ए जी मतलब साइड का जो क्रॉस सेक्शन एरिया वो चाहिए आपको, तो विड्थ मल्टीप्लाई बाई थिकनेस। तो ए जी क्या हो गया प्लेट के लिए one eighty, one eighty into T, मतलब वन एटी थिकनेस विड्थ है प्लेट की, ट्वेंटी थिकनेस हो गई, multiply two fifty F I one gamma M one point one. Page number thirty two पे अगर मिल जाएगा आपको, नहीं मालूम है तो वन पॉइंट वन फिक्स याद कर लो आप। तो टी डी जी की वैल्यू क्या है eight one eight point one eight. अभी आपकी स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट की वैल्यू क्या आ रही है, वी डी एस बी आ रही है, उन तीनों में लिस्ट जो आ रही थी वो, और स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट ये आ रही है eight hundred eighteen point one eight. अब आपको एफिशिएंसी निकालने के लिए ईटा क्या करना पड़ेगा, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट जो हमने निकाला ये तीनों का least upon strength of solid plate करना, मतलब वी डी एस बी जो हमने निकाली इसमें लीस्ट है ना, तीनों में लीस्ट, और सॉलिड प्लेट क्या टी डी जी, तो डिवाइड किया दोनों को मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो ईटा क्या है two seventy one point six two kilo newton upon eight hundred eighteen point one eight. देखो इसमें वी डी एस बी V D S B upon T D G कर दिया ना मैंने। देखो वी डी एस बी जो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट है तीनों में लीस्ट है ना, वी, वो V D S B, T D N और वी डी पी बी, तो two seventy one six two upon eight hundred eighteen point one eight T D G multiply by hundred, हमको परसेंटेज निकालनी है, तो ईटा क्या है thirty three point one nine percent. तो हमारी ऐप Lap Joint के लिए एफिशिएंसी क्या आती है thirteen point nine one nine percent. अब ये हो गया हमारी Lap Joint के लिए एफिशिएंसी कम आ रही है, लेकिन अब हम देखेंगे अगली वीडियो में बट जॉइंट की एफिशिएंसी। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कुछ नया समझ में आया तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तब के, तब तक के लिए हम अगली वीडियो में करेंगे बट जॉइंट का, और फिर हम डिज़ाइन का भी एक क्वेश्चन देखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।